नमस्कार दोस्त, मेरा नाम रुपेश और आप देख रहे हैं General Public Seva. दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे आईसीआईसीआई बैंक के द्वारा निकाली गई भर्ती के बारे में। दोस्तों ये भर्ती जो है वो ऑल ओवर इंडिया के लिए है। अगर आप इंडिया के किसी भी स्टेट से आ रहे हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। इस फॉर्म को भरने के लिए आपका एजुकेशन लेवल जो होना चाहिए वो ट्वेल्थ पास होना चाहिए ओनली। अगर आप मेल है फीमेल है कोई दिक्कत नहीं, आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको सारा जानकारी बताने वाले हैं इस वीडियो में। तो आप लोगों से एक अनुरोध है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब आप लोग कर दीजिएगा एंड वीडियो थोड़ा सा भी आप लोग को मजेदार लगे ना तो वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दीजिएगा दोस्तों। चलिए ले चलते हैं आपको हम डायरेक्ट टॉपिक पे। दोस्तों इस जॉब का नोटिफिकेशन जो आपको मिल जाएगा नेशनल कैरियर सर्विस के पोर्टल पे, जो कि एक इंडियन गवर्नमेंट पोर्टल है। अगर आप यहाँ पे आओगे तो आपको इस जॉब के बारे में जानकारी मिल जाएगा। ये दोस्तों जॉब जो वो आज ही यहाँ पे पब्लिश किया गया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो सात पाँच दो हज़ार तेईस, और हम आपको आज का डेट दिखा देते हैं कि आज वो क्या डेट हो गया। यहाँ पे देख सकते हो सात मई दो हज़ार तेईस, ठीक है। तो ये पब्लिश जो है वो आज ही किया गया है, मतलब आज से इनका अप्लाई जो वो शुरू हो चुका है। इसका लास्ट डेट जो रखा गया वो इकतीस पाँच दो हज़ार तेईस तक रखा गया है दोस्तों। यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि जॉब आप लोग को किस प्रकार का यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे जॉब का डिस्क्रिप्शन बताया गया है। यहाँ पे बताया गया है ICICI bank urgent employment notice in bank officer male and female. मतलब यहाँ पे कहा जा रहा है कि आईसीआईसीआई बैंक में जो है अभी अर्जेंट एम्प्लॉय का जरूरी है। इन्होंने नोटिस जारी किया है कि अगर लड़का लड़की कोई भी हो तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों हम जैसे कि आपको पहले बताएं क्वालिफिकेशन, तो यहाँ पे ट्वेल्थ पास आपको क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है। अदर यहाँ पे बेसिक अगर आपके पास कोई कंप्यूटर का नॉलेज है तो वो भी आप लोग को यहाँ पे मांगा गया है। अगर आप लोग के पास D C I, D C अगर कुछ भी है तो आप यहाँ पे लगा सकते हैं। एज लिमिट की भी आप बात करें तो एज यहाँ पे अठारह से थर्टी फाइव, मतलब अठारह से पैंतीस साल के अंडर जो है आपका एज रहना चाहिए। और यहाँ पे हम बात कर लेते हैं जॉब लोकेशन के बारे में, तो यहाँ पे बताया गया है कि जॉब लोकेशन पर एज पिन कोड वाइज, ठीक है, पिन कोड के हिसाब से आप लोग को यहाँ पे जॉब दिया जाएगा। और इसमें जो है आप लोग का फिलहाल जो यहाँ पे सैलरी नहीं बताया गया है, जैसे कि आप यहाँ पे ऊपर में देख भी सकते हो, ठीक है, क्योंकि आज ये यहाँ पे पब्लिश किया गया तो सैलरी यहाँ पे नहीं बताया गया। अगर दोस्तों आप चौबीस से अड़तालीस घंटे के बाद अगर आप इसको दोबारा चेक करते हो तो आपको यहाँ पे सैलरी के बारे में भी बता दिया जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे सेक्टर के बारे में आप लोग थोड़ा जान लीजिए, काम क्या करना होगा, मतलब किस प्रकार का काम है। तो फाइनेंस एंड इंश्योरेंस, मतलब फाइनेंस से रिलेटिव और इंश्योरेंस से रिलेटिव जो आप लोग को काम देखना पड़ेगा। यहाँ पे बताया जा रहा है कि डाटा एंट्री ऑपरेटर, ठीक है, तो मतलब आप लोग को डाटा एंट्री ऑपरेटर जो इन लोग इन, इनको चाहिए उनका काम जो होगा वो फाइनेंस से रिलेटिव काम देखेंगे और इंश्योरेंस से रिलेटिव जो वो काम देखेंगे। फाइनेंस से रिलेटिव यही होगा कि लोन वगैरह सब प्रोवाइड करना, इंश्योरेंस का मतलब तो आप डायरेक्टली समझ ही सकते हो कि इंश्योरेंस का मतलब क्या हो जाता है। तो ये आप लोग को काम करना होगा। आप लोग को क्वालिफिकेशन के बारे में बता दिए, जॉब लोकेशन जो आपको पिन कोड के हिसाब से ही आप लोग का जॉब लोकेशन फिक्स किया जाएगा। फिलहाल यहाँ पे जॉब लोकेशन के यहाँ पे बारे में बताया गया है कि आप यहाँ पे भी आकर के इनको देख सकते हो, ठीक है। अगर दोस्तों अगर एज जो है आप लोग का, आप, आप अपने डॉक्यूमेंट पे एज देख लीजिएगा, अगर आपका सत्रह पाँच उन्नीस सौ अट्ठासी से ऊपर और सात पाँच दो हज़ार पाँच से नीचे रहा एज, तब इस फॉर्म को आप जो है अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। अप्लाई करने के लिए दोस्तों आप इस पेज पे आ जाओगे, यहाँ पे अप्लाई now पे क्लिक करके जो कि अप्लाई फॉर्म को कर सकते हो। लेकिन अगर आप अप्लाई नहीं करना चाहते तो यहाँ पे एडमिन का जो यहाँ पे एचआर का नंबर दिया गया है, एचआर एडमिन का, इस नंबर पे आप कॉल करके पूछ सकते हो, ठीक है। तो सारा जानकारी आप लोग को पता चल पाएगा। वैसे इस फॉर्म को अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो यहाँ पे आप लोग का नेशनल करियर सर्विस में पहले से रजिस्टर होना चाहिए और इसका जो यूजर आईडी पासवर्ड आप लोगों के पास पहले होना चाहिए, तब इस फॉर्म को अप्लाई कर पाओगे, ठीक है। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है रजिस्टर का, तो रजिस्टर पर आप क्लिक करोगे तो आपको यूजर आईडी पासवर्ड बनाने के लिए ऑप्शन दे दिया जाएगा। जब आप अप्लाई पे क्लिक करोगे तो आपसे सीधा जो है यहाँ पे यूजर आईडी और पासवर्ड मांगा जाएगा। तो यहाँ पे जैसे देख सकते हो कि हमने अप्लाई पे क्लिक किया, यूजर आईडी पासवर्ड यहाँ पे मांगा जा रहा है। तो पहले जो आपको रजिस्टर करना होगा, जैसे हम यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे रजिस्टर करने के बारे में बताया जाएगा। ऊपर में जो चीज़ सेलेक्ट है उसको रहने दीजिएगा और नीचे में जो आपको एक आईडी यहाँ पे डालना होगा, जैसे हम पैन कार्ड यहाँ पे डाल लेते हैं, पैन कार्ड का नंबर डालना होगा, डेट ऑफ बर्थ डालना होगा और चेक पे क्लिक करना होगा, ठीक है। तो आगे का प्रोसेस जो वो आप लोगों को करके इसका आईडी और पासवर्ड प्राप्त करना होता है। अधिक जानकारी के दोस्तों आपको इस वेबसाइट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इसको आकर के आप रीचेक कर सकते हैं, ठीक है। और अधिक जानकारी चाहिए तो यहाँ पे एडमिन का नंबर, एचआर का नंबर दिया गया है, जिसके जिस पे जो आप कॉल करोगे तो आपको जो है जॉब के रिगार्डिंग सारा जानकारी यहाँ पे प्रोवाइड हो जाएगा। हम आप लोग को ये नोटिफिकेशन आया जैसे हम आप लोग को बता दिए, अगर आप इसमें इंटरेस्ट रखते हैं तो आप इसमें जो जा सकते हैं, ठीक है। सैलरी के बारे में आप लोग को यहाँ पे बताया नहीं गया है, इसलिए हम आप लोग को नहीं बता पाए, लेकिन आप इस नंबर पर कॉल करके पूछोगे तो आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा, ठीक है। ये दोस्तों कोई फ्रॉड नहीं है, यहाँ पे देख सकते हो गवर्नमेंट का साइड है, गवर्नमेंट के साइड पर ये लोग डालते हैं। अगर कोई फ्रॉड होता तो गवर्नमेंट इसको अपने साइड पे डालने के लिए ही नहीं देता, ठीक है। तो आप इस पर ट्रस्ट कर सकते हो। तो दोस्तों I hope ये जानकारी आप लोग को अच्छा लगा होगा, तो प्लीज वीडियो को लाइक करके जाइएगा एंड चैनल पे पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोग तक पहुंच पाए। तो चलिए दोस्त वीडियो करते एंड, आपने पूरा वीडियो को वॉच किया हो तो वीडियो देखने आपका तहे दिल से धन्यवाद। मिलते हैं दोस्त किसी अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।